Vision of Asia voice of community कार्यक्रम में हम आपको लिए चलते हैं मिठास की तरफ। Anita Ajmera न केवल तरह तरह के व्यंजन बनाने की महारत रखती हैं, बल्कि पिचहत्तरवें इंडिपेंडेंस डे को देखते हुए उन्होंने मिठाइयों को भी भारतीय झंडे के रंग के साथ जोड़ने का एक सृजनशील कार्य किया है। उसकी झलक इस छोटी सी मुलाकात में। तो जब ये तस्वीरें आप देख रहे हैं तो मुंह में पानी भी आ रहा है और भारत माता की जय जयकार मधुरता से जो करने वाला एक मन है वो बन जाता है। तो भारतीयता के भाव के साथ जब भोजन की बात आपसे कर रहे हैं तो आप बताइए, इंडियन कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से खाना जो है <laughs> वो, वो हमारे भारतीय होने की पहचान के साथ कितना जुड़ा हुआ है?
तो खाना मतलब भारतीय पहचान के अंदर खाना, सबसे पहले तो खाना, किसी के भी दिल को जीतना हो तो खाना पेट से होके जीता जाता है। और भाषा है, भोजन है, ये सब भारतीय संस्कृति के साथ जुड़ा हुआ है।
बिल्कुल सही है आपने कहा। एक्चुअली भेष भी जुड़ा हुआ है, लेकिन अब भेष तो क्या है, मैं भी जैसे कोट वोट पहन के बैठा हूँ, <laughs> भारत में भी भेष जो है वो कम होता जा रहा है भारतीयता वाला। फिर भी जैसे आपका परिधान है उसमें भारतीयता दिखाई दे रही है। और ये हम अगर संस्कृति को आगे ले जाना चाहते हैं तो भोजन की बात को लेते हुए फिर आप ये बताइए कि यहाँ आकर जब आपको आए बहुत बरस हो गए हैं तो मिस करती होंगी आप इंडियन फूड को?
मिस करते हैं, जो ट्रेडिशनल इंडियन फूड होता है उसको मिस करते हैं। इंडिया में भी हर जगह, हर प्रदेश के अंदर अलग-अलग फूड होता है, वहाँ के ट्रेडिशंस के हिसाब से अलग-अलग फूड होता है। बट यहाँ पे आके हमने उसको कोशिश किया कि वो ट्रेडिशन बना रहे, फूड इसके परिवार के साथ, मतलब फेस्टिवल्स के साथ भी जुड़ा हुआ है। हर फेस्टिवल का अपना अलग ट्रेडिशनल फूड होता है। तो हम कोशिश करते हैं कि यहाँ पे आकर भी फेस्टिवल्स जब आएँ तो वो वाले भोजन के प्रकार व्यंजन बनाएं जो कि उस ट्रेडिशन के साथ जुड़े हुए हैं।
अभी जैसे न्यूयॉर्क में अगर आप देखेंगे तो इंडिया के रेस्टोरेंट्स की संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। मतलब भारतीय भोजन खींच तो रहा है, उसमें समोसा तो बहुत अधिक प्रचलित हो गया है।
हाँ, हाँ बिल्कुल। तो समोसा एक ऐसा कॉमन वो है, व्यंजन है जो कि भारतीय जो नहीं भी हैं उनको भी it relates to their own tradition also, like potatoes, like empanadas होते हैं, कोई भी है तो एक उसका अलग ही टेस्ट है, कुछ तो उसमें है कि वो जनरल लोगों को भी पसंद आता है।
बिल्कुल। और ऐसी क्या डिश आप सोच सकती हैं, जैसे आप राजस्थान से हैं और कुछ ऐसे उत्सव होते हैं जिनमें अ, अमुक प्रकार के व्यंजन खाए जाते हैं। जैसे जब हम बात करें 15 अगस्त के आसपास तो एक अ, राजस्थान के कुछ क्षेत्रों में बड़ी तीज इत्यादि मनाते हैं, वो सत्तू वगैरह, तो वो यहाँ पर अ, जो मिठाइयों की दुकानें वहाँ तो नहीं मिलते होते हैं।
हाँ। नहीं मिलता है। तो राजस्थान में ती, बड़ी तीज आती है जो कि बहुत सेलिब्रेट करी जाती है और उसमें बेसन के सत्तू बनाए जाते हैं और उसका बनाने का एक अपना अलग ही तरीका होता है। घी के साथ में काफ़ी देर तक उसको सेका जाता है और जो इतना इतनी देर सेकने के बाद उसका फ्लेवर ही अलग आता है। वो यहाँ पे और वो ट्रेडिशनल जो राजस्थान का फ्लेवर है वो वहीं के उसके अंदर अच्छा लगता है।
तो ये जो जुड़ गया है कुछ संस्कृति, कुछ उत्सवों का एक विशेष प्रकार के व्यंजन के साथ संबंध, तो अ, संक्रांति होती है तो कुछ खाते हैं ऐसा, तो संस्कृति और भोजन और उत्सव और ये सब अ, मेरे को लगता है कि इतने ज़्यादा घुले मिले हैं कि आपका जो ये कुकिंग की तरफ इंटरेस्ट है उसने बहुत हेल्प की होगी आपको अ, और आपके आसपास वालों को भी।
तो भोजन अपन बनाते हैं और खाते हैं, क्या होता है, मन की खुशी, मन की खुशी होती है। तो और अपन सब चीज़ें रिलेटेड है, अपन फेस्टिवल भी सेलिब्रेट करते हैं तो खुशी के लिए ही करते हैं। उस खुशी के अंदर अगर अच्छा व्यंजन मिल जाए तो चार चाँद लग जाते हैं।
बहुत बढ़िया। तो फिर एक बार आपको अ, गणतंत्र दिवस तो आपने मनाया भी था, वो भी आपने बनाए उस समय, और अभी जो स्वाधीनता दिवस के अवसर पर आपने मिठाइयाँ बनाई हैं उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, इसलिए क्योंकि मिठास के साथ भारत से अ, जुड़े रहने का। So here are few images again that would remind you of India as well as sweetness, and thank you very much Anita ji for spreading sweetness with love for India.
Thank you, thank you so much, thank you so much.